जैश्री राधे जैश्री कृष्ण मोनी अमवस्था इस वर्ष 11 फरवरी दिन वीर वार की है तो आज हम आपको मोनी अमवस्था की कथा और इसके महत्व के बारे में बताने जा रहे हैं मोनी अमवस्था के महत्व के बारे में हम आपको सबसे पहले बताएंगे उसके पशात आपको मोनी अमवस्या की परमपावन कथा सुनाएंगे तो मोनी अमवस्या को मोनी अमवस्या क्यों कहा जाता है माघ मास की इस अमवस्या को मोनी अमवस्या क्यों कहा जाता है सबसे पहले वो हम आपको बताने जा रहे हैं माग मास की अमावस्या को ही प्रत्म पुर्ष रिशी मनुजी का जनम हुआ था इसलिए इसको मनुजी के नाम के उपर मोनी अमावस्या कहा जाता है ऐसा भी कहा जाता है कि मोनी अमावस्या से ही द्वापर युग का शुभारंब हुआ है मोनी अमवस्या या मागी अमवस्या के दिन गंगा स्नान का बड़ा पुन्यफल मिलता है क्योंकि इस दिन गंगा जल बिलकुल अमरत के समान बन जाता है वैसे तो गंगा जी सदा ही अम्रत मई है गंगा जी का सनान सदा पुन्य फल देने हाला है लेकिन इस मोनी अम अवस्षा के दिन गंगा सनान का सरवाधिक महत्व हो जाता है और इस दिन विशेश रूप से दान पुन्य भी करना चाहिए क्योंकि मोनी अमवस्य के दिन जो भी हम दान पुन्य करते हैं उसका अनंत गुन्न पुन्य फल मिलता है और विशेश रूप से पित्रों की परसंता के लिए पित्रों के उधार के लिए मोनी अमवस्य को दान पुन्य अवश्य करना चाहिए मोनी अम अवस्या के दिन विशेश रूप से कहा जाता है कि इस दिन मोन वरत का पालन करना चाहिए लेकिन अगर मोन वरत का पालन ना भी हो सके तो किसी को भी दुरवचन इस दिन नहीं कहने चाहिए इस दिन विशेश रूप से भगवान के नामों का जाप करना चाहिए इस तिथी को विशेश रूप से संत महात्माओं की तरह अपना आचरन बनाना चाहिए इस दिन विशेश रूप से अगर हम मोन रखते हैं तो हमें भगवान की अनंत करीप पा मिलती है आत्मबल की विद्धी होती है माना जाता है कि इस दिन पवित्र संगम में देवताओं का निवास होता है परियाग राज में सब देवता इस दिन सनान के लिए विशेश रूप से आते हैं और इस दिन विशेश रूप से गंगा सनान का बड़ा ज्यादा महत्व है गंगा सनान इस दिन विशेश रूप से फल दाई होता है वैसे तो गंगा जी में सदा ही सनान करने से भगवान की अनंत क्रिपा मिलती है लेकिन इस मोनी अमावस के दिन गंगा सनान भहुत ज़्यादा पून्य फल देने वाला है और इस दिन विशेश रूप से तिल का दान उत्तम माना गया है अपने पितनों के उधार के लिए और घर में सुक शांती आनंद की प्राप्ति के लिए इस दिन विशेश रूप से तिल का दान करना चाहिए बोनी अम अवस्या को भगवान श्री हरी विश्णू और भगवान श्री शिव शंकर भोले नात जी की पूजा का विधान है भगवान श्री हरी विश्णू इस दिन विशेश रूप से अपने भक्तों पर प्रसन होते हैं विशेश रूप से भगवान श्रीहरी विश्नु और भगवान शंकर इने दोनों भगवान के रूपों का पूजन करना चाहिए भगवान शिवतों वैसे भी सदा ही भोले भाले हैं इनका विशेश रूप से इस दिन पूजन करना चाहिए मोनी आम अवस्या को गंगा सनान करने के फिर्षात पित्रों को जल अर्पित करना चाहिए ऐसा करने से पित्रों को अनंत काल तक त्रिप्ती प्राप्त होती है विशेश रूप से तीरत स्तलों पर पिंडदान का विशेश महत्व इस दिन ज्यादा बढ़ जाता है इसलिए मोनी आम अवस्या के दिन विशेश रूप से इन सब बातों की तरफ धियान देना चाहिए अगर मोनी आम अवस्या के दिन हम कहीं भार सनान करने के लिए ना भी जा सके तो घर में जब हम सनान करने लगें तो नहाने के जल में थोड़ा सा गंगा जल की कुछ बुंदे मिला लेनी चाहिए ऐसा करने से गंगा मा की अनंत कृपा मिलती है और हमारा वो सनान गंगा सनान कहा जाएगा हमारे शास्त्रों में बताया गया है कि नहाने के जल में थोड़ा सा गंगा जल मिला लिया जाए तो भी गंगा स्नान का पुन्य फल मिलता है बगवान की अनंत कृपा मिलती है इसलिए विशेश रुप से इस बात को आप ध्यान में रखें कि मोनी अमवस्ता की दिन गंगा जल को नहाने के जल में अवश्य मिला लें अगर घर में गंगा जल नहीं भी है तो इसके बारे में भी हमारे धर्म गरंथों में सब कुछ बताया गया है कि अगर गंगा जल नहाने के समय ना भी मिले तो नहाते समय गंगा मया को याद कर लेना चाहिए जब आप सनान करने लगें तो गंगा जी को याद कर लें गंगा जी से प्रातना करें कि है गंगा मया मैं आपको याद करकर सनान कर रहा हूं मां गंगा को याद करेंगे तो भी गंगा सनान का पुन्य फल मिलता है ये तो हमारे धरम गरंथों में सब कुछ बताया गया है तो विश्वास रखकर गंगा जी को याद करके इस दिन आप सनान करें तो गंगास नान का आपको पुन्य फल मिलेगा और विश्येश रूप से अपनी यथा शक्ति के अनुसार आप इस दिन कुछ न कुछ दान पुन्य अवश्य करें भगवान की कथा को सुने ऐसा करने से मोनी अमवस्य के दिन भगवान की अनंत कृपा मिलती है भगवान के नामों का ज्यादा से ज्यादा जाप करें तो भी भगवान प्रसन होंगे तो अब हम आपको सुनाने जा रहे हैं मोनी अमवस्य की परंपावन कथा की जिसको सुन्दने मातर से भगवान की अनंत कृपा मिलती है तो वो कथा इस परकार है कांची पूरी में देव स्वामी नामक ब्राह्मन की पत्नी धनवती थी उनके साथ बेटे तथा एक बेटी थी बेटी का नाम गुनवती था ब्राह्मन ने साथो पुत्रों का विवाह करके बेटी के लिए वर्की खोज में सबसे बड़े पुत्र को भेजा है ततपश्चात किसी पंडित ने पुत्री की जन्म कुंडली देखकर कहा कि सप्त पदी होते होते यह कन्या विधवा हो जाएगी वैधव दोश दूर करने के लिए पंडित जीने एक उपाय बताया कि सोमा के पूजन से उसका वैधव दोश दूर हो जाएगा सोमा का निवास स्थान सिहन द्वीप है जैसे तैसे उसे परसंद कर विवास से पहले यहां बुला लो देव स्वामी का सबसे छोटा बेटा भेन को अपने साथ लेकर इस हेतू सागर तट पर आ गया सागर पार करने की चिंता में भाई भेन एक पेड की चाया में बैठ गए पेड की खोल में से गिद के बच्चे उनके क्रियक लापां को सब देख रहे थे साइकाल उन बच्चों की मा आई उन्होंने मा के कहने पर भी भोजन नहीं किया वे बोले कि नीचे दो प्रानी सुबै से भूखे प्यासे बैटे हुए जब तक वे कुछ नहीं खाएंगे हम भी कुछ नहीं खाएंगे दया के भाव में आकर गिद ने इन से कहा है कि मैंने आपकी इच्चाओं को आज जान लिया है वन में जो फल फूल कंद मूल मिलेगा मैं लेकर आती हूँ आप भोजन करें मैं प्राता काल आपको सागर पार करा कर सीहन द्वीप की सीमा के पास पहुंचा दोंगी इस तरह भाई भेन गिद की मदद से सोमा के पास पहुंच गए हैं उन्होंने सोमा की सेवा करनी शुरू कर दी वे नित्य प्राता उठकर सोमा का घर जाड लीप कर देते एक दिन सोमा ने अपनी भहों से पूछा कि हमारे घर को कौन बुहारता है कौन लीपता पोतता है सब ने कहा कि हमारे सिवाए और कौन भार से इस काम को करने आएगा एक रात को सोमा ने रहस जानना चाहा वे सारी रात जागती रही और सब कुछ परतक्ष देखकर सब बात जान गई है ब्रामन कन्या लड़के द्वारा घर के लीपने की बात जान कर उससे भाई ने सोमा से भेंसमंदी सारी बात बता दी सोमा ने उनके श्रम साधना तथा सेवा से प्रसन होकर उचित समय पर उनके घर पहुँचने का वचन देकर कन्या के वैधेव दोश निवारन का आशवाशन दे दिया आग रह करने पर सोमा उनके साथ ही चल दी है चलते समय सोमा ने भहुँओं से कहा कि मेरी अनुपस्तिती में यदि किसी का ध्यांत हो जाए तो उसके श्रीर को नश्ट मत करना मेरा इंतजार करना शन भर में सोमा कांची पुरी में जा पहुँची दूसरे दिन गुनवती के विवा का कारकरम तै हो गया सप्तपदी होते ही उसका पती मर गया सोमा ने ततकाल अपने संचित पुन्यों का फल गुनवती को प्रदान किया उसका पती एक शन में जिवित हो गया सोमा आशीश देकर अपने घर पर चली गई गुन्वति को पुनिफल देने से सोमा के पुत्र जमाता तथा पति की मृत्ट्य हो गई सोमा ने पुनिफल संचित करने के लिए मारग में अश्वत विर्ख्ष की चाया में श्रीहरी भगवान विश्णुजी का पूजन करके उनकी प्रिक्रमा की है इसके पुर्ण होने पर उसके प्रिवार के सब मनितक जन जीवित हो उठे निश्काम भाव से सेवा का फल सदा मधुर होता है तो इस कथा से स्पष्ट पता चलता है कि भगवान की भक्ति और सेवा भावना सबसे विशेश बात है जो सब की सेवा करता है उसके पर भगवान किसी न किसी तरह से क्रिपा कर ही देते हैं ऐसे इस कथा में सपच्ट बताया गया है कि ब्रह्मन के पूत्र और पूत्री ने सोमा की सच्चे हिर्दे भावना से सेवा की है उसके घर आंगर में सदा सफाई की है उनकी सेवा की है और इस सेवा का फल उनको यहीं मिला है कि जो ब्रह्मन की पूत्री थी उसका पती मृत हो लेकिन सोमा ने भगवान की क्रिपा प्राप्त करने के लिए अश्वत्वरिक्ष की चाया में भगवान विश्णु की पूजा की है सची शद्धा भावना के साथ भगवान श्रीविश्णु जी का पूजन करके आज उसके परिवार के सभी सदस पूने जीवित वो उठे हैं तो यही तो इस कर्था में बताया गया है कि जो भगवान की भक्ती करता है जो सब की सेवा करता है उसके जीवन में सुख शांती आनंद आ जाते हैं भगवान की भक्ती करने से और सब की सेवा करने से जीवन में एक से एक बढ़कर चमतकार भगवान अपने आप दिखाते हैं ये विश्वास रखना चाहिए कि सब कुछ उन भगवान के हाथ में है जो भगवान की सेवा करता है भगवान की भक्ति करता है संसार के काम में आता है उसके पर भगवान की अनन्त कृपा होती है तो इस परकार मोनी अमवस्य की इस परम पावन कता को आपने सुना तो आपसे यही निवेदन है कि इस मोनी अमवस्य की दिन जो की 11 फरवरी दिन वीरवार को है तो मोनी अमवस्य की दिन आपसे निवेदन है कि आप प्राता काल गंगा जल मिला कर अपने घर पर सनान करें पुन्य अवश्य करें भगवान की अनन्त कृपा आप सब पर बनी रहेगी यही इस कथा में बताया गया है तो मंदर श्रीबंसी वाले मात्मा यूटीब चैनल की ओर से इस कथा को आप सुन रहे थे आप से निवेधन है कि शिर्मत भागवत महापुरान की कथा को भी आप हम मोनी अमवस्य की इस कथा को सुनने के लिए आप सब का हार्दिक धन्यवाद भगवान श्री राधा कृष्ण जी की अनन्त कृपा सद आप सब पर आपके परिवार पर बनी रहे इसी मंगल कामना के साथ जै श्री राधारानी सरकार की जै श्री कृष्ण भगवान की जै मो झाल